हेलो दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का C B T exam study YouTube channel में। आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। R R B N T P C result को लेकर दोस्तों महत्वपूर्ण खबर निकल कर आ चुकी है कि कब इसका रिजल्ट घोषित होगा। साथ के साथ दोस्तों एक डाउट जो आप लोगों का काफ़ी दिनों से बना हुआ है कि आरआरसी ग्रुप डी की परीक्षा जो नहीं कंडक्ट कराई जा रही है, क्या इसका रिजल्ट घोषित हो जाएगा आरआरबी एनटीपीसी का, तो क्या इसका सीबीटी टू पहले कंडक्ट करा लिया जाएगा। दोस्तों पूरी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को इसी वीडियो में मैं देने वाला हूं, दोस्तों बने रहिएगा। आरआरबी एनटीपीसी का किस जोन से आप फॉर्म अप्लाई किए हो, नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिएगा। देख सकते हो बहुत ही ट्रस्टेबल खबर निकल कर आ चुका है न्यूज अठारह के ऑफिशियल वेबसाइट पर। आरआरबी एनटीपीसी रिजल्ट दो हज़ार इक्कीस किसी भी वक्त जारी हो सकता है परिणाम, रजिस्ट्रेशन नंबर के साथ रहें तैयार। जी हां दोस्तों, कहने का मतलब है आप लोगों को अब ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना है। नीचे चलिए डिटेल में देखते हैं। यहाँ पर देखिएगा क्या कुछ बताया गया है। पहले आरआरबी एनटीपीसी परीक्षा में शामिल होने वाले उम्मीदवारों का इंतजार खत्म होने वाला है। रेलवे भर्ती बोर्ड जल्द ही R R B N T P C C B T one परीक्षा का परिणाम अपनी आधिकारिक वेबसाइट पर जारी करने वाला है। जैसे ही दोस्तों स्क्रॉल करते हुए आओगे आप लोगों को यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेगा। बोर्ड ने हाल ही में मिनिस्ट्रियल एंड आइसोलेटेड भर्ती परीक्षा के नतीजे जारी किए हैं। यहाँ पर दोस्तों कुल मिलाकर सितंबर के लास्ट वीक तक आप लोगों का रिजल्ट ऑफिशियल वेबसाइट पर घोषित हो जाएगा। किसी भी दिन दोस्तों आप लोगों का रिजल्ट अब आ सकते हैं। अंतिम सप्ताह तक आप लोगों का रिजल्ट दोस्तों घोषित कर दिया जाएगा। अब बात किया जाए सबसे मेन मुद्दे का, क्या इसकी परीक्षा सीबीटी टू पहले हो जाएगी, क्या ग्रुप डी की परीक्षा नहीं अभी कंडक्ट कराई जाएगी? देखिए दोस्तों ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, भर्ती बोर्ड पहले ही इन्फॉर्मेशन दे दिया था, क्योंकि दोस्तों स्क्रीन पर आप लोग देख सकते हो काफ़ी दिन पहले इसका शेड्यूल एक जब जारी किया था। दोस्तों पहले R R B N T P C C B T one की परीक्षा, फिर आरआरसी ग्रुप डी की परीक्षा, ये चीज़ की इन्फॉर्मेशन थी। तो दोस्तों रेलवे उस पैटर्न को बदलेगा नहीं, बिल्कुल उसी पैटर्न पर रहेगा। लेकिन भले ही दोस्तों आप लोगों का अभी आरआरसी ग्रुप डी का एग्जामिनेशन शेड्यूल नहीं आ रहा है। कुल मिलाकर दोस्तों आरआरसी ग्रुप डी की परीक्षा पहले कंडक्ट कराई जाएगी, फिर आप लोगों की R R B N T P C C B T two की परीक्षा कंडक्ट कराई जाएंगी। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आप लोगों का कंफ्यूजन क्लियर हो गया होगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।